हे गाइस welcome और welcome back to my channel SAYA. Hope you all are doing great. मैं अंसी गौतम। आज मैं आपके साथ Self Makeup Tutorial share करने वाली हूँ। ये मेकअप बहुत ही इजी और Simple makeup है। आप इस मेकअप को किसी भी स्पेशल ओकेजन में कर सकते हो। और मेरी वीडियो शुरू से लेके एंड तक जरूर देखना। गाइस, जिन्होंने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। और उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। सो गाइस, सबसे पहले मेकअप का फर्स्ट रूल है, हमें अपनी स्किन डीप क्लीन करनी होती है। स्किन हमारी क्लीन होगी तभी मेकअप अच्छा होता है। तो सबसे पहले फेस को वॉश कर लेना है और फिर उसके बाद मैं यहाँ पे हिमालय बेबी क्रीम अप्लाई कर रही हूँ, जो कि मॉइस्चराइजर है, बहुत अच्छी है ये क्रीम। तो जब भी हम मेकअप अप्लाई करते हैं, जहाँ तक हमारा नेक वगैरह होता है ड्रेस का या ब्लाउज वगैरह का, जो भी आप वियर कर रहे हो, जहाँ तक नेक होता है वहाँ तक हमें क्रीम या फाउंडेशन वगैरह वहाँ तक अप्लाई करना होता है, ताकि हमारा फेस फेस ब्राइट ना लगे, मीन्स ग्लोइंग ना लगे। जहाँ तक हमारा नेक है वहाँ तक भी मेकअप अच्छा लगे, नेक वगैरह भी उनका टोन सेम लगे। सेम टोन रखना है अपने नेक और फेस को। और सेकंड यहाँ पे मैं माई ग्लेम का tinted perfection base primer and pore minimiser apply कर रही हूँ। इसका मैंने यहाँ पे टू टू थ्री ड्रॉप्स मैंने यहाँ पे लिया है और इसको मैं पूरे फेस पे अप्लाई कर लूँगी। इससे स्किन बहुत स्मूथ हो जाती है प्राइमर से और हमारा जो मेकअप होता है लॉन्ग स्टे रहता है प्राइमर से, बहुत अच्छा भी लगता है। और ये जो प्राइमर है इससे पोर्स जो है वो बहुत ज़्यादा मिनिमाइजर हो जाते हैं। तो आप भी ज़रूर ज़रूर आप भी बेस प्राइमर अप्लाई ज़रूर करें मेकअप में। और देन यहाँ पे मैं यूज़ करने वाली हूँ माई ग्लैम का सीरम फाउंडेशन और Pilgrim 24 carat gold beauty oil. मैंने यहाँ पे सीरम सॉरी फाउंडेशन के वन टू टू ड्रॉप लिए हैं और जो मैंने 24 carat Pilgrim gold beauty oil लिया है वो मैंने थ्री ड्रॉप्स लिए हैं। तो इनको दोनों को मिक्स करके अच्छे से मैंने अपने पूरे फेस पे और नेक पे अप्लाई कर लिया है। और ईयर पे भी मैंने इसको अप्लाई किया है क्योंकि ईयर भी फिर हम जो भी वो करते हैं तो ईयर हमारे शेड से बहुत अलग लगते हैं। तो आप अपने ईयर्स पे भी ज़रूर अप्लाई करें ताकि सेम शेड लगे, अलग ना लगे। और यहाँ पे मैंने इसको हाथ से ही ब्लेंड किया है, कोई भी ब्यूटी ब्लेंडर वगैरह से ब्लेंड नहीं किया। ये देखो काफ़ी अच्छे से मेरे फेस पे एब्जॉर्ब हो गया है, ब्लेंड हो गया बहुत अच्छे से।
और और गाइज अगर आपके पास ब्यूटी ऑयल नहीं है तो आप उसको स्किप कर सकते हो। ओनली फाउंडेशन भी अप्लाई कर सकते हो। देन यहाँ पे मैंने शुगर का ट्रांसल्यूसेंट पाउडर लिया है और इसको मैंने अप्लाई कर लिया है। आप चाहें तो कोई भी फेस पाउडर हो, उसको अप्लाई कर सकते हैं, जो आपके पास अवेलेबल हो, आप वो यूज़ कर सकते हैं। और मैंने इसको पूरे फेस पे, नेक पे अप्लाई कर लिया। देन इसके बाद मैं स्विस ब्यूटी का आईब्रो एंड जेल आईलाइनर जो कि 24 फोर आवर स्टे करता है हमारी स्किन पे। इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है तो मैं अपनी आईब्रोज को अच्छे से फिल कर लूँगी और आईब्रोज को आप जो शेप देना चाहें, जो आपकी शेप है, आप वो शेप दें अपनी आईब्रोज को।
जो भी।
मैं यहाँ पे अपनी आईब्रोज को थोड़ा सा आर्च में शेप कर रही हूँ। पहले मेरी आईब्रोज फुल आर्च में थी, काफ़ी अच्छी थी, भरी भरी, बट अभी कुछ टाइम से मेरी आईब्रोज थोड़ी ख़राब हो गई हैं तो थोड़ा सा उन्हें मैं आईब्रो पेंसिल से हाइड कर रही हूँ। तो यहाँ पे दोनों मेरी आईब्रोज इक्वल लग रही हैं और बहुत अच्छी भी लग रही हैं। देन मैं यहाँ पे आई शेडो में से एक्साइट का शेड अप्लाई कर रही हूँ, जो कि स्पार्कल शेड है। आ, और मैं इसको यहाँ पे फिंगर से ही अप्लाई कर रही हूँ, ब्रश से नहीं कर रही हूँ। जब ये पूरा अप्लाई हो जाएगा तो मैं इसको थोड़ा सा ब्रश से सेट करूँगी। और ये देखो कितना अच्छा लग रहा है। आ, हमारे फेस पे सबसे अच्छी आईब्रोज लगती हैं, सॉरी आँखें लगती हैं। अगर आँखों का मेकअप अच्छा हो तो पूरा मेकअप ही अच्छा लगता है। पूरे मतलब आँखें सुंदर लगे तो पूरे मेकअप में चार चाँद लग जाते हैं। तो यहाँ पे आ, मैं अब आँखों के नीचे अप्लाई कर रही हूँ रिस्क का, जो कि मेरी आई शेडो पैलेट में रिस्क शेड है, उसको मैंने अप्लाई किया है ब्रश की हेल्प से। और आँखें देखो अभी मैंने इतना कुछ किया नहीं है, लाइनर वगैरह नहीं लगाया है, तो अभी भी बहुत अच्छी लगने लगी है। और फिर मैं यहाँ पे शुगर ट्रांसल्यूसेंट पाउडर से इसको थोड़ा सेट कर रही हूँ। और यहाँ पे अब मैं लगा रही हूँ लाइनर। तो लाइनर मैंने थोड़ा सा अपनी आईज को स्ट्रेच करके अप्लाई किया है, इससे बहुत इजीली लग जाता है लाइनर, बहुत अच्छा है कि ये। इसके ऊपर एक मैंने वीडियो भी बनाई हुई है, तो आप मेरी वीडियो ज़रूर देखें। मैं आपके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक शेयर कर दूंगी अपने हैक्स वीडियो का। और यहाँ पे ये लाइनर लग चुका है, तो मैंने लाइनर यहाँ पे जो लिया है वो है स्विस ब्यूटी का ही लाइनर है, ब्लैक कलर का। देन मैंने यहाँ पे अपने आईज पे जो लिक्विड आई शेडो अप्लाई किया है थोड़ा इसको डायमंड शेड देने के लिए। तो इसका जो शेड है डायमंड डस्ट शेड है। और ये मेरी आई शेडो मेरी आईज का कंप्लीट हो गया है तो मैं अब काजल अप्लाई कर कर लेती हूँ। अगर आप चाहें तो काजल स्किप भी कर सकते हैं, बट आ, मेरे अकॉर्डिंग अगर हम पूरा मेकअप करते हैं और काजल ना हो तो आईज थोड़ी सुनी सुनी लगती हैं, तो आप काजल ज़रूर अप्लाई करें और इससे आँखें आँखों में चार चाँद लग जाते हैं, बहुत अच्छी लगती हैं। तो आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना आपको मेरा ये मेकअप कैसा लगा। तो मैंने यहाँ पे काजल अप्लाई कर लिया है। देन उसके बाद मैं अप्लाई कर रही हूँ Swiss Beauty lift and curl volume lash four D mascara है और इससे लेसेस बहुत घनी और बहुत अच्छी लगती हैं। आप देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है। आपके पास जो भी मस्कारा हो आप वो अप्लाई कर सकते हैं और बहुत अच्छा है ये भी मस्कारा। सो गाइस, मेरी आँखों का मेकअप कंप्लीट हो चुका है और ऑलमोस्ट मेरा पूरा मेकअप कंप्लीट हो चुका है। देन मैं यहाँ पे अप्लाई करूँगी लिपस्टिक, जो कि मैंने इनशाइन ओरिजिनल लिपस्टिक ली है और लिपस्टिक का शेड है रेड वाइन शेड, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा इसका शेड, बहुत प्यारा शेड है। आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना आपको कैसा लग रहा है मेरा ये शेड। और ये हो गया है मेरा ऑलमोस्ट मेकअप कंप्लीट। तो सो गाइस, लिपस्टिक अप्लाई कर लिया मैंने, तो चलो अपने लिप सॉरी अपने चिक्स को थोड़ा गुलाबी गुलाबी कर लेते हैं। पूरा मेकअप हो गया है और चिक्स को भी गुलाबी गुलाबी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने आई शेडो पैलेट में से ही रिस्क जो मैंने आई अपनी आईज पे अप्लाई किया था वही मैंने अपने चिक्स पे अप्लाई किया है। चिक्स, नोज और जहाँ पे भी आपको थोड़ा गुलाबी अपने फेस को दिखाना है, चिन पे भी थोड़ा सा मैंने अप्लाई किया है। और अब मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का ही हाइलाइटर अपनी नोज पे। जहाँ जहाँ आपको अपनी स्किन टोन को हाईलाइट दिखाना है आप वहाँ पे अप्लाई कर लेना। मैंने यहाँ पे चिक्स पे, नोज पे और अपने फॉरहेड पे अप्लाई किया है और चिन पे अप्लाई किया है और ये मेरा मेकअप हो गया है कंप्लीट। तो चलो मैं बिंदी लगा लेती हूँ। बिंदी यहाँ पे मैंने ग्रीन कलर की अप्लाई की है और लास्ट में जो मैंने फिक्सर अप्लाई किया, मेकअप फिक्सर, उसका मैं वीडियो बनाना भूल गई। वो वीडियो मीन्स बनी नहीं, पता नहीं क्या हुआ। मैंने बाद में देखा तो वो हुआ नहीं था। तो मैंने यहाँ पे स्विस ब्यूटी का ही मेकअप फिक्सर लिया है, जो कि natural aloe vera with vitamin E है। तो ये हो गया है मेरा फाइनल लुक। तो मैं कैसी लग रही हूँ कमेंट्स में ज़रूर बताना, और कैसा लगा आपको आज का मेरा ये मेकअप लुक, और कमेंट्स बॉक्स में प्लीज़ कमेंट्स करना। और नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching.